Hello everyone, welcome back. कैसे हो आप सब? तो आज हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं अपना nlp सीरीज एंड इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग के बारे में। सो लेट्स से कि हमारे पास एक डेटा सेट है एंड उस डेटा सेट में हमारे पास दो कॉलम्स है। जो फर्स्ट कॉलम है उसमें हमारे पास डेटा है रिव्यू का एंड जो सेकेंड कॉलम्स है उस कॉलम्स में हमारे पास टारगेट कॉलम अवेलेबल है कि जो हमारे पास रिव्यू है वो पॉजिटिव रिव्यू है या फिर निगेटिव रिव्यू है। तो जब भी हमारे पास nlp का प्रॉब्लम स्टेटमेंट होता है, हमारा फर्स्ट टास्क होता है टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग करना। अब टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग में क्या-क्या आता है उसको थोड़ा सा समझते हैं। तो जैसे ही हमारे पास ह्यूज अमाउंट्स ऑफ डेटा आ गया, टेक्सचुअल डेटा, अब वो टेक्सचुअल डेटा को टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग के अंदर फर्स्ट स्टेप हम लोग करते हैं Tokenization, जहाँ पे हमारे पास लॉट्स ऑफ जो कॉर्पस अवेलेबल है उस कॉर्पस को हम लोग स्मॉल स्मॉल चंक्स में डिवाइड कर देते हैं, स्मॉल स्मॉल कॉर्पस में डिवाइड कर देते हैं, जहाँ पे हम लोग करते हैं word tokenization and sentence tokenization. हम लोग समझेंगे क्यों Tokenization कर रहे हैं उसके बारे में। उसके बाद सेकेंड स्टेप होता है हमारे पास स्टॉप वर्ड रिमूवल। जो भी हमारे पास कंप्लीट कॉर्पस के अंदर स्टॉप्स वर्ड है उसको हम लोग रिमूव करते हैं। थर्ड स्टेप्स होता है स्टेमिंग एंड लेमेटाइजेशन अप्लाई करना, depends upon the problem statement. जैसा हमारा प्रॉब्लम स्टेटमेंट है हम लोग स्टेमिंग और लेमेटाइजेशन अप्लाई करते हैं। नेक्स्ट स्टेप्स होता है जहाँ पे हम लोग कन्वर्ट करते हैं अपने कंप्लीट टेक्स्ट को वेक्टर के फॉर्म में, और आप बोल सकते हो न्यूमेरिक फॉर्म में। क्यों? क्योंकि हमारा जो मशीन है वो टेक्सचुअल डेटा को समझता नहीं है। जब भी हम लोग अपने डेटा को मशीन लर्निंग के एल्गोरिदम में या फिर nlp के एल्गोरिदम में फिट करेंगे तो वहाँ पे क्या देना पड़ेगा हमें, हमें न्यूमेरिकल डेटा देना पड़ेगा, हमें वेक्टर देना पड़ेगा जो भी हमारे पास टेक्स्ट है। वहाँ पे हम लोग अप्लाई करते हैं wac to vec, T F I D F, word to vec हो गया, वैग ऑफ वर्ड हो गया। तो ये सारे चीज़ हम लोग अप्लाई करते हैं अपने टेक्सचुअल डेटा को वेक्टर में कन्वर्ट करने के लिए। तो इस टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग के सीरीज में हम लोग ये सारी चीज़ें कवर करने वाले हैं। अब चलो समझते हैं कि Tokenization क्या है। So tokenization is one of the first step in any nlp pipeline. Tokenization is nothing but splitting the raw text into the small chunks of word और we can say sentences. So जैसे कि हमारे पास, मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि हमारे पास रिव्यू का डेटा है। अब उस रिव्यू के डेटा सेट में हमारे पास बहुत सारे डेटा सेट हैं।
बहुत सारे चंक्स ऑफ डेटा सेट है, right, chunks of like corpus है हमारे पास। अब उस कॉर्पस की डेटा को हम लोग क्या करेंगे, स्मॉल स्मॉल चंक्स में हम लोग क्या करेंगे, उसको डिवाइड कर देंगे और उसको हम लोग स्प्लिट कर देंगे। उसी को हम लोग बोलते हैं Tokenization. अब Tokenization टू टाइप्स का होता है, पहला वर्ड Tokenization एंड सेकेंड जो होता है sentence Tokenization. So let's say कि मेरे पास एक कंप्लीट डेटा है, कंप्लीट कॉर्पस है। Tokenization is one of the first step in any nlp pipeline. So let's say कि हमारे पास एग्जांपल के तौर पे मैं सेम टेक्स्ट को यहाँ पे मैं पेस्ट कर रहा हूँ। सो एग्जांपल के तौर पे, ठीक है। सो ये मेरे पास डेटा सेट अवेलेबल है। अब इस डेटा सेट को मैं क्या करूँगा कि लेट्स से कि अगर मुझे वर्ड Tokenization अप्लाई करना है यहाँ पे, so word Tokenization, so word Tokenization में क्या होता है, जितने भी हमारे पास कॉर्पस है ये एक एक वर्ड में स्प्लिट हो जाएगा। इट मीन्स पहले आ जाएगा हमारे पास Tokenization, फिर आ जाएगा हमारे पास Tokenization is one of the first step. इस तरह से क्या हो जाएगा, हमारा जितना भी कॉर्पस है ये एक एक वर्ड में डिवाइड हो जाएगा। इसको हम लोग बोलते हैं वर्ड Tokenization. अब सेकेंड है हमारे पास sentence Tokenization. Sentence Tokenization, sentence Tokenization में क्या होता है, जो भी हमारे पास बड़ा कॉर्पस का डेटा है, जैसे कि ये हमारे पास लेट से कि ये हमारे पास कॉर्पस का डेटा है, इसमें हम लोग सेंटेंस Tokenization में क्या करते हैं, एक एक सेंटेंस को उठाते हैं। जैसे कि ये हमारे पास पहला सेंटेंस हो गया टिल द फुल स्टॉप, ठीक है। सो ये हमारे पास फर्स्ट सेंटेंस हो गया। इसी तरह सेकेंड सेंटेंस है हमारे पास Tokenization से लेकर यहाँ तक, तो ये हमारे पास सेकेंड सेंटेंस हो गया। सो ऑन, अगर हमारे पास बहुत सारे कॉर्पस है तो उसमें हम लोग इस तरह से अपने डेटा को सेंटेंस Tokenization में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने, यहाँ पे मैं एक डेफिनेशन मेंशन किया हूँ। So if the text is split into words then this is called word Tokenization, and if it's split into the sentence then this is called sentence Tokenization, ठीक है। सो हमारे पास Tokenization जो होता है टू टाइप्स का होता है, word Tokenization and sentence Tokenization। अब बात करते हैं कि Tokenization कैसे हम लोग अप्लाई करेंगे, Tokenization टेक्निक क्या होता है। सो Tokenization के लिए हमारे पास मल्टीपल टेक्निक्स हैं। हम लोग पाइथन का इनबिल्ट फंक्शन यूज कर सकते हैं, या फिर रेगुलर एक्सप्रेशन यूज कर सकते हैं, या फिर nlp का लाइब्रेरी यूज कर सकते हैं like NLTK, spaCy, Gensim. Apart from this one हम लोग कीराज भी यूज कर सकते हैं Tokenization पर्पस के लिए, ठीक है। सो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले एक एक करके हम लोग सारे टेक्निक्स को डिस्कस करते हैं। सो इसको मैं डिलीट करता हूँ यहाँ से।
नया सेल लिख लेता हूँ, एक एक करके सारे टेक्निक को अप्लाई करना स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स से कि मेरे पास एक टेक्स्ट डेटा अवेलेबल है एंड उस टेक्स्ट डेटा में मैं क्या करता हूँ, सेम टेक्स्ट को यहाँ से मैं कॉपी एंड पेस्ट कर लेता हूँ। ठीक है, ये मेरे पास लेट्स से कि टेक्स्ट है। सो मैं एक वेरिएबल डिफाइन करता हूँ सबसे पहले टेक्स्ट, एंड इसमें जो भी मेरे पास अभी डेटा है उसको मैं यहाँ पे पास कर दे रहा हूँ। ठीक है, अब मैं यहाँ पे सबसे पहले पहला टेक्निक अप्लाई कर रहा हूँ, Python inbuilt function. So Python में हमारे पास एक फंक्शन होता है स्प्लिट मेथड। स्प्लिट मेथड को हम लोग अप्लाई करते हैं यहाँ पे। एंड स्प्लिट मेथड क्या होता है कि जहाँ पे भी उसको व्हाइट स्पेस दिखेगा, ये हमारे पास व्हाइट स्पेस है, so based upon the white space हमारे पास स्प्लिट फंक्शन हमारे डेटा को डिवाइड कर देगा, उसको कन्वर्ट कर देगा वर्ड के फॉर्मेट में। सो चलो अप्लाई करते हैं। सो सबसे पहले मैं एक यहाँ पे वेरिएबल डिफाइन करता हूँ। So tokens equal to text, text क्या है हमारे पास, ये डेटा है। So text dot split and उसके बाद हम लोग प्रिंट कर देंगे अपने टोकन को। सो प्रिंट टोकन्स, रन करता हूँ मैं इस सेल को। अभी देखो जो भी हमारे पास डेटा था, tokenization is one of the first step in any nlp pipeline. यहाँ पे हमारे पास जो complete tokenization is one of the first step in any nlp pipeline, ये जो हमारा फर्स्ट सेंटेंस है स्प्लिट फंक्शन के बेसिस पे हम लोगों ने क्या किया कि सारे सेंटेंस को वर्ड के फॉर्मेट में हम लोगों ने कन्वर्ट कर लिया। ये स्प्लिट फंक्शन क्या करता है, जहां पे भी इसको व्हाइट स्पेस दिखेगा, based upon the white space हमारे पास स्प्लिट फंक्शन कंप्लीट सेंटेंस को डिवाइड कर देता है। सो Tokenization के बाद हमारे पास व्हाइट स्पेस है, सो Tokenization फर्स्ट वर्ड हो गया। उसके बाद ईच के बाद फिर से व्हाइट स्पेस है, so each one of the and so on, हमारे पास ये कंप्लीट जो है कॉर्पस डिवाइड हो चुका है वर्ड Tokenization के फॉर्मेट में। अब लेट्स से कि आपको अप्लाई करना है sentence tokenization with the help of Python inbuilt function using split method. So आप उसमें क्या करोगे, सो मैं क्या करता हूँ, सेम कोड को मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ, इसको यहाँ पे पेस्ट कर लेता हूँ एंड यहाँ पे सिर्फ एक मॉडिफिकेशन करेंगे। मैं चाहता हूँ सेंटेंस Tokenization में कि हमारा जो डेटा है वो फुल स्टॉप के बेसिस पे क्या हो जाए, हमारा डेटा कन्वर्ट हो जाए सेंटेंस के फॉर्मेट में। जो कंप्लीट कॉर्पस है वो फुल स्टॉप के बेसिस पे जहां जहां उसको फुल स्टॉप मिले हमारा डेटा स्प्लिट हो रहा, हो जाना चाहिए। सो मैं इसमें डिफाइन करता हूं अंदर split function full stop, run करता हूं फिर से मैं इसको। अभी देखो हमारा जो डेटा है tokenization is one of the first step in any nlp pipeline, पहला सेंटेंस है। उसके बाद यहाँ से हमारे पास सेकेंड सेंटेंस स्टार्ट हुआ है एंड ये जो कंप्लीट सेंटेंस है हमारे पास जो है लिस्ट के फॉर्मेट में स्टोर हो चुका है। अब मैं क्या करता हूँ, मैं दूसरा सेंटेंस यहाँ पे कॉपी करता हूँ। ठीक है, दूसरा सबसे पहले इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ नेक्स्ट लाइन में एंड यहाँ पे मैं दूसरा सेंटेंस डिफाइन कर लेता हूँ। So let me copy one text and यहाँ पे मैं डिफाइन कर रहा हूँ। अब मैं फिर से रन कर रहा हूँ इसको, अभी देखो जो हमारा कंप्लीट डेटा था, कॉर्पस था, वो डिवाइड हो चुका है मल्टीपल सेंटेंस के फॉर्मेट में। पहला सेंटेंस है character like periods point and the new line character are used to separate the sentence. So यहाँ पे सेपरेट द सेंटेंस के बाद हमारे पास क्या है, फुल स्टॉप है। हम लोगों ने डिफाइन किया था full stop. So full stop के बेसिस पे पहला जो हमारा कंप्लीट सेंटेंस है वो डिवाइड हो चुका है। नेक्स्ट चलते हैं यहाँ पे, but one drawback with split method, split method that we can only use one separator at a time. यहाँ पे देखो हमारे पास डिफरेंट टाइप्स ऑफ कॉमा है and different types of special symbols available है, बट हम लोगों ने क्या डिफाइन किया था, हम लोगों ने सिर्फ डिफाइन किया था फुल स्टॉप। सो हमारा जो कंप्लीट कॉर्पस है वो फुल स्टॉप के बेसिस पे सेंटेंस के फॉर्मेट में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड स्टोर कहाँ पे होगा, लिस्ट के फॉर्मेट में। सो ये हमारे पास लिस्ट के फॉर्मेट में स्टोर हो चुका है। तो इस तरह से with the help of split Python inbuilt function हम लोग word tokenization as well as sentence tokenization कर सकते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट मेथड की तरफ, जहां पे हम लोग अप्लाई करेंगे क्या, रेगेक्स, रेगुलर एक्सप्रेशन। सो अब रेगेक्स अप्लाई कर लेते हैं, रेगुलर एक्सप्रेशन ये हमारे पास था पाइथन इनबिल्ट फंक्शन। अब रेगुलर एक्सप्रेशन सबसे पहले हम लोग इंपोर्ट करेंगे। सो मैं इंपोर्ट करता हूँ, इंपोर्ट आर ई, उसके बाद सेम टेक्स्ट को मैं कॉपी करता हूँ, जो टेक्स्ट यहाँ पे हम लोगों ने यूज किया था। सो सेम टेक्स्ट को मैं कॉपी कर रहा हूँ। नेक्स्ट हम लोग क्या करेंगे, एक वेरिएबल मैं डिफाइन करता हूँ। सो टोकन्स इक्वल टू, हमारे पास रेगुलर एक्सप्रेशन में एक फंक्शन होता है फाइंड ऑल, उसको हम लोग डिफाइन करते हैं यहाँ पे। So R E regular expression dot find all, find all function को मैं डिफाइन कर रहा हूँ। एंड फाइंड ऑल फंक्शन को डिफाइन करने के बाद मैं कुछ यहाँ पे क्या है ना, कुछ पैटर्न डिफाइन करने वाला हूँ, because based upon the pattern हमारा क्या है, रेगुलर एक्सप्रेशन काम करता है। सो मैं यहाँ पे कुछ पैटर्न डिफाइन करता हूँ and based upon the pattern जो हमारा कंप्लीट कॉर्पस है, कंप्लीट टेक्स्ट है, उसको सबसे पहले हम लोग वर्ड के फॉर्मेट में वर्ड Tokenization करेंगे, उसके बाद हम लोग सेंटेंस Tokenization करेंगे। तो मैं क्या करता हूँ, इस फाइंड ऑल फंक्शन के अंदर सबसे पहले मैं लिस्ट डिफाइन करता हूँ एंड इस लिस्ट के अंदर मैं डिफाइन, इसमें लिस्ट क्या है, ये सेट ऑफ कैरेक्टर लेगा। ये जो लिस्ट है यहाँ पे हम लोग डिफाइन कर रहे हैं, ये सेट ऑफ कैरेक्टर को रिसीव करेगा। उसके बाद यहाँ पे स्लैश डब्ल्यू मैं डिफाइन करूंगा, ये क्या करेगा, स्लैश डब्ल्यू रिटर्न करेगा character A to Z, digit zero to nine as well as underscore character को रिटर्न करेगा ये। एंड एक और चीज मैं इसमें ऐड करूंगा, उसके बाद मैं ऐड कर देता हूं प्लस। ये प्लस क्या करता है, फाइंड आउट करता है वन या फिर मोर ऑकरिंग एलिमेंट और मोर ऑकरेंस फाइंड आउट करता है इस कंप्लीट वर्ड से। तो यहाँ पे हम लोगों ने स्लैश डब्ल्यू डिफाइन किया, it means A to Z हम लोग डेटा को फाइंड आउट कर रहे हैं, कैरेक्टर को।
Nine zero to nine digit को फाइंड आउट कर रहे हैं एज वेल एज अंडरस्कोर को हम लोग फाइंड आउट कर रहे हैं, ठीक है। एंड then उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, हम लोग अपने डेटा को यहाँ पे पास कर देंगे। सो टेक्स्ट, अब मैं क्या करता हूँ, प्रिंट करता हूँ टोकन को। सो प्रिंट टोकन जो हम लोगों ने वेरिएबल्स क्रिएट किया था, रन करता हूँ मैं इसको। अभी देखो हमारा जो कंप्लीट टेक्स्ट है और कॉर्पस है वो कन्वर्ट हो चुका है वर्ड Tokenization के फॉर्मेट में। सो, इसका हम लोग यूज कर रहे हैं। ये क्या करता है, मैं इसका क्या करता हूँ, आपको यहाँ पे कमेंट ऐड कर देता हूँ कि इसका मतलब होता है हमारे पास, एक एक करके मैं कर देता हूँ आप लोगों के लिए, सो that कि वो आपके लिए थोड़ा सा आसान हो जाएगा समझने के लिए। सो, ये क्या करता है, ये करता है आपको set of a set of character find out करता है। So set of character. Second है हमारे पास क्या था, स्लैश डब्ल्यू। स्लैश डब्ल्यू क्या करता है, ये रिटर्न करता है, स्लैश डब्ल्यू रिटर्न करता है character A to A to Z plus A to Z and and कर देता हूं मैं, and zero to nine digit, zero to nine digits and underscore underscore. So ये सारी चीजें स्लैश डब्ल्यू रिटर्न करता है। उसके बाद हमारे पास एक और था प्लस। सो प्लस क्या करता है, ये वन और मोर अकरिंग एलिमेंट को फाइंड आउट करता है from here based upon this, based upon this complete pattern. Okay, so one और मोर अकरेंस, अकरेंस को फाइंड आउट करता है, ठीक है। सो हम लोगों ने यहाँ पे with the help of regular expression यहाँ पे पैटर्न पास किया एंड पैटर्न पास करने के बाद हम लोग कन्वर्ट के लिए अपने कंप्लीट टेक्स्ट को वर्ड के फॉर्मेट में वर्ड Tokenization. अब क्या करता हूं मैं, सेम चीज को मैं यहाँ से कॉपी करता हूं, यहाँ पे पेस्ट करूंगा। अब यहाँ से मैं पैटर्न हटा देता हूँ because मैं दूसरा पैटर्न यूज करने वाला हूँ। इसमें मैं क्या करता हूँ, जो भी हमारे पास यहाँ पे हम लोग डिफाइन कर रहे हैं स्लैश डब्ल्यू प्लस, इसको मैं चेंज करता हूँ। इसमें क्या चाहता हूँ कि जो भी मेरे पास टेक्स्ट है वो complete text full stop word symbol as well as कुछ स्पेशल सिंबल मैं डिफाइन कर देता हूँ। स्पेशल सिंबल के बेसिस पे मैं क्या चाहता हूँ कि जो हमारा कंप्लीट कॉर्पस है, कंप्लीट टेक्स्ट है, वो सेंटेंस के फॉर्मेट में कन्वर्ट हो जाए। तो ये मैं स्पेशल सिंबल डिफाइन कर रहा हूँ। इस स्पेशल सिंबल के बेसिस पे मैं क्या चाहता हूँ, मेरा जो कंप्लीट कॉर्पस है वो सेंटेंस के फॉर्मेट में कन्वर्ट हो जाए। मैं रन करता हूँ इस सेल को अब। ओके, सो हमारे पास क्या आउटपुट आ रहा है यहाँ पे। ओके, सो यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे हमें स्प्लिट मेथड का भी यूज करना पड़ेगा। सो जहाँ जहाँ पे हमारे पास डॉट व्हाट सिंबल, ये जो भी हमारे पास स्पेशल कैरेक्टर है, जहाँ पे भी मिलेगा हमारे टेक्स्ट को, उस बेसिस पे जो है हमारा जो है कंप्लीट टेक्स्ट क्या करेगा, स्प्लिट कर देगा। सो मैं क्या करता हूँ, इसको यहाँ से हटाता हूँ एंड डॉट स्प्लिट, किस चीज़ को स्प्लिट कर रहे हैं हम लोग, टेक्स्ट, टेक्स्ट को स्प्लिट कर रहे हैं। रन करता हूँ फिर से मैं अब इसको। ओके, सो हमारे पास फिर से एरर आ रहा है। So find, okay, so find all नहीं, यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, कंपाइल कर रहे हैं। रन करता हूँ, अभी देखो हमारे पास जहां पे डॉट था वो हमारे पास जो कंप्लीट सेंटेंस है वो चेंज हो चुका है। ये कंप्लीट कॉर्पस था हमारे पास, कंप्लीट टेक्स्ट था। अब ये कंप्लीट टेक्स्ट से based upon this full stop हमारा जो डेटा है, आउटपुट है, ये फर्स्ट सेंटेंस पे कन्वर्ट हो चुका है। मैं क्या करता हूँ, इन बिटवीन द टेक्स्ट यहाँ पे मैं स्पेशल सिंबल पास कर देता हूँ दूसरा। क्यों? मैं चाहता हूँ ये जो कंप्लीट सेंटेंस है वो ये दूसरा सेंटेंस बन जाए। रन करता हूँ फिर से, अभी देखो हमारे पास ये दूसरा सेंटेंस बन चुका है। अगर मैं इसको यहाँ पे रिमूव कर दूं इस चीज़ को, अभी देखो ये कंप्लीट एक ही सेंटेंस बन रहा है यहाँ पे, राइट। तो इसीलिए मैं यहाँ पे आपको एग्जांपल के लिए शो कर रहा हूँ कि ठीक है, आप स्पेशल सिंबल ऐड करके चेक कर सकते हो कि आपका कंप्लीट टेक्स्ट है और जो कॉर्पस है वो सेंटेंस के फॉर्मेट में कन्वर्ट हो पा रहा है या फिर नहीं हो पा रहा है। ठीक है, मैं एक दूसरा एग्जांपल आप लोगों को देता हूँ। यहाँ पे टेक्स्ट चेंज करता हूँ, सो कंप्लीट टेक्स्ट को मैं यहाँ पे चेंज कर देता हूँ, फिर से मैं रन करता हूँ। अभी देखो हमारे पास जो कंप्लीट टेक्स्ट था, पहले तो ये फुल स्टॉप के बेसिस पे हमारे पास ये पहला सेंटेंस हो चुका है हमारे पास फुल स्टॉप के बेसिस पे। अब सेकेंड सेंटेंस चेक कर लेते हैं। सो सेकेंड सेंटेंस कहाँ पे हमारे पास मेथड पे एंड हो रहा है। सो ओके, सो मेथड पे हमारे पास कॉमा ही है, तो कॉमा के बेसिस पे हम लोगों ने सेंटेंस में कन्वर्ट नहीं किया था, इसको छोड़ देते हैं, आगे चलते हैं। सो यहाँ पे हमारे पास फिर से स्पेशल सिंबल है, इस बेसिस पे हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया है, अपने कंप्लीट कॉर्पस को सेंटेंस के फॉर्मेट में चेंज कर लिया है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट हमारे पास लास्ट क्या है, लास्ट हमारे पास यहाँ पे फुल स्टॉप है। सो अगेन फुल स्टॉप के बेसिस पे हमारा जो है कंप्लीट कॉर्पस चेंज हो चुका है सेंटेंस Tokenization के फॉर्मेट में। तो यहाँ पे आप अगर आपको वर्ड Tokenization करना है with the help of regular expression, आप ये जो है कंप्लीट पैटर्न पास करोगे, और अगर आपको सेंटेंस Tokenization करना है तो आप ये पैटर्न पास करोगे। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट हमारे पास क्या है देख लेते हैं। सो आफ्टर रेगुलर एक्सप्रेशन हमारे पास है nltk। सो अब nltk लाइब्रेरी का यूज करते ही हम लोग क्या करते हैं, complete word tokenization and sentence tokenization. So हमारे पास क्या है, nltk में हमारे पास इनबिल्ट फंक्शन अवेलेबल है word tokenize, as well as हमारे पास फंक्शन अवेलेबल है सेंट टोकेनाइज। सो सबसे पहले मैं क्या करता हूं, सबसे पहले मैं nltk को इंपोर्ट करता हूं, और उससे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, इंस्टॉल करना पड़ेगा nltk को। तो चलो इंस्टॉल करते हैं, pip install hyphen hyphen user hyphen u nltk, और आप डायरेक्टली nltk भी कर सकते हो। So let's install in this way, आप directly pip install nltk करके भी nltk को इंस्टॉल कर सकते हो। ठीक है, मीनवाइल चलो हम लोग लाइब्रेरी को इंपोर्ट करते हैं। So from nltk dot tokenize and import हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग इंपोर्ट कर रहे हैं वर्ड टोकेनाइज सबसे पहले अप्लाई करते हैं। सो वर्ड टोकेनाइज, सो अभी हमारा यहाँ पे देखो nltk इंपोर्ट हो रहा है। सो इंपोर्ट कंप्लीट हो चुका है। अब मैं क्या करता हूँ, मैं टेक्स्ट यहाँ पे डिफाइन करता हूँ। सो ऊपर जाता हूँ मैं, सेम टेक्स्ट यहाँ से मैं कॉपी करूँगा, यहाँ पे पेस्ट कर रहा हूँ टेक्स्ट। ये हमारा कंप्लीट टेक्स्ट हो गया। अब हम लोग यूज करेंगे वर्ड टोकेनाइज फंक्शन को एंड इसके हेल्प से हम लोग कन्वर्ट करेंगे अपने कंप्लीट कॉर्पस को वर्ड के फॉर्मेट में। सो चलो मैं यहाँ पे डिफाइन करता हूँ एक variable, so tokens equal to word tokenize and इसके अंदर हम लोग पास कर देंगे अपने टेक्स्ट को एंड प्रिंट करेंगे हम लोग अपने टोकन्स को। सो टोकन्स रन करता हूँ मैं अब इसको। अभी देखो जो हमारे पास कंप्लीट टेक्स्ट था वो कन्वर्ट हो चुका है हमारे पास वर्ड के फॉर्मेट में, ठीक है। सो इस तरह से with the help of NLTK library हमारे पास nltk में word tokenize inbuilt function available है। इसके हेल्प से भी हम लोग अपने वर्ड Tokenization कर सकते हैं। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे कॉपी करता हूँ इसको एंड वर्ड Tokenization की जगह हम लोग करते हैं सेंट टोकेनाइज, बिकॉज अब मुझे कन्वर्ट करना है कंप्लीट कॉर्पस को सेंटेंस के फॉर्मेट में। सो मैं डिफाइन करता हूँ यहाँ पे सेंट टोकेनाइज, रन करता हूँ इस शेल को। उसके बाद फिर से अपने कंप्लीट टेक्स्ट को यहाँ पे पेस्ट करूँगा एंड डिफाइन करूँगा यहाँ पे अब सेंट टोकेनाइज फंक्शन को। रन करता हूँ। अभी देखो हमारे पास जो भी कॉर्पस था वो सेंटेंस के फॉर्मेट में कन्वर्ट हो चुका है, सेंटेंस Tokenization हो चुका है, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट क्या करते हैं, नेक्स्ट अप्लाई करते हैं स्पेसी लाइब्रेरी। स्पेसी सबसे पहले मैं अपना एनाकोंडा प्रॉम्प्ट ओपन करता हूँ एंड इंस्टॉल करते हैं स्पेसी को। सो पिप इंस्टॉल स्पेसी, जैसे हमारा स्पेसी इंस्टॉल हो जाएगा उसके बाद हम लोग स्पेसी को लोड करेंगे एंड स्पेसी लोड करने के बाद हम लोग कन्वर्ट करेंगे अपने कंप्लीट टेक्स्ट को सबसे पहले वर्ड के फॉर्मेट में एंड फिर हम लोग उसको कन्वर्ट करेंगे सेंटेंस के फॉर्मेट में, ठीक है। So let's wait few more second till the installation and उसके बाद हम लोग अप्लाई करना स्टार्ट करेंगे स्पेसी लाइब्रेरी को। So few more second. Okay, so हमारा स्पेसी यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। चलते हैं फिर से अब हम लोग अपने जुपिटर नोटबुक में। यहाँ पे सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, स्पेसी को इंपोर्ट करता हूँ। So from spaCy dot language मैं इंपोर्ट करता हूँ। So language dot E N English language and import कर लेता हूँ मैं इंग्लिश लैंग्वेज को। सो इंग्लिश रन करता हूँ इस टूल को। Let's wait a few second till the एग्जीक्यूशन। ओके, सो हमारा स्पेसी इंपोर्ट हो चुका है। अब हम लोग क्या करते हैं, इस इंग्लिश को लोड करते हैं। हम लोग इंग्लिश टोकनाइजर को हम लोग लोड करते हैं। So N L P equal to English tokenizer को मैं लोड करता हूँ। उसके बाद मैं टेक्स्ट को कॉपी करता हूँ, सेम टेक्स्ट को यहाँ पे कॉपी करूँगा। ओके, उसके बाद इस जो हमारा nlp है, nlp के अंदर हम लोग अपने टेक्स्ट को पास करेंगे। So doc equal to NLP and इसके अंदर हम लोग अपने टेक्स्ट को पास करेंगे, बिकॉज हम लोग चेक कर रहे हैं कि जो हमारा टेक्स्ट है ये इंग्लिश टेक्स्ट है या नहीं। सो हम लोग इसलिए nlp में जो है अपने इंग्लिश जो भी टेक्स्ट है उसको कॉल कर रहे हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे फॉर लूप डिफाइन करेंगे and with the help of for loop हम लोग जो भी हमारा कॉर्पस है, टेक्स्ट है, उसको कन्वर्ट करेंगे वर्ड Tokenization के फॉर्मेट में। सो सबसे पहले मैं एक एम्प्टी लिस्ट बना लेता हूँ। सो टोकन अंडरस्कोर लिस्ट करके मैं एक एम्प्टी लिस्ट बना लेता हूँ। क्यों? क्योंकि जो भी हम लोग कन्वर्ट करेंगे अपने कॉर्पस को वर्ड के फॉर्मेट में, उसको मैं स्टोर करना चाहता हूँ लिस्ट के फॉर्मेट में। अब मैं फॉर लूप डिफाइन करूंगा। So for token in doc and उसके बाद अपेंड कर देंगे इस लिस्ट के अंदर। So token list dot append append token. So इस टोकन को मैं कॉल कर रहा हूँ। So token dot text, okay, token dot text text and उसके बाद हम लोग प्रिंट कर देंगे अपने टोकन लिस्ट को। So print token list, run करता हूँ मैं अब इस सेल को। ओके, सो ये देखो जो भी हमारे पास कंप्लीट टेक्स्ट था वो कन्वर्ट हो चुका है हमारे पास अब वर्ड Tokenization के फॉर्मेट में। सो इस तरह से सबसे पहले हम लोग कॉल करेंगे अपने इंग्लिश टोकनाइजर को, जहां पे हम लोग डिफाइन करेंगे अपने टेक्स्ट को। फॉर लूप के हेल्प से हम लोग कन्वर्ट करके अपेंड कर देंगे अपने लिस्ट के अंदर जो भी लिस्ट हम लोग क्रिएट किए थे। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग कंप्लीट वर्ड Tokenization कर सकते हैं। अब मैं क्या करता हूँ, आपको एक असाइनमेंट देता हूँ स्पेसी का, जहाँ पे आपको सेंटेंस Tokenization करना है। क्या करना है मैं आपको डिफाइन कर देता हूँ, थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ आपको। सो यहाँ पे मैं डिफाइन कर देता हूँ hint, assignment as a hint. So assignment and hints, ठीक है। सो ये मैं आपको हिंट्स भी दे दे रहा हूँ कैसे आपको करना है। सो क्या करना है, सबसे पहले आपको nlp जो है टोकनाइजर, इंग्लिश टोकनाइजर को डिफाइन करना है। उसके बाद हमारे पास एक कंपोनेंट होता है स्पेसी के अंदर क्रिएट पाइप। क्रिएट पाइप का यूज करते हुए आपको कंप्लीट टेक्स्ट को, कंप्लीट कॉर्पस को आपको कन्वर्ट करना है सेंटेंस के फॉर्मेट में। सेम चीज़ अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो ये लूप वाइज आप सेम ही लूप यूज करोगे, ठीक है। यहाँ पे टोकन लिस्ट के जगह आप कर सकते हो sentence list, sentence list and इस सेंटेंस लिस्ट को हम लोग कॉल कर देंगे यहाँ पे, सो that कि हमारा जब भी कन्वर्ट हो जाए, अपॉइंट हो जाए इस पार्टिकुलर सेंटेंस लिस्ट के अंदर। यहाँ पे आपको थोड़ा सा मॉडिफिकेशन डालना है। टेक्स्ट वाइज हमारा सेम टेक्स्ट रहेगा, टेक्स्ट वाइज सेम टेक्स्ट रहेगा। आपको क्या कॉल करना है, आपको कॉल करना है क्रिएट पाइप फंक्शन को। इस nlp से आप क्रिएट पाइप फंक्शन को कॉल करोगे एंड उसके बाद जो भी आपका टेक्स्ट है nlp के अंदर पास करते हुए आपको कन्वर्ट कर, कन्वर्ट करना है कंप्लीट कॉर्पस को सेंटेंस Tokenization के फॉर्मेट में। Okay, so yes guys, this is all about in this particular video. Next video में हम लोग डिस्कस करेंगे tokenization using Keras and tokenization using Gensim library. Okay, so yes guys, this is all about in this particular video. Make sure you can like the video, subscribe the channel and share with your friends. Thank you.